Hello friends, welcome back. आज के इस एनालिसिस वीडियो में तो बात करने वाले हैं HINDALCO INDUSTRIES SHARE के ऊपर। इस स्टॉक में एक अच्छा अपॉर्चुनिटी मिल सकता है, तो इसके ऊपर हम लोग डिटेल में बात करेंगे। तो आप लोग जो है वीडियो को आराम से लास्ट तक देखिएगा। और इनकेस आप चाहते हैं कि इस स्टॉक के ऊपर आप एनालिसिस वीडियो आए तो फिर आप उस स्टॉक का नाम कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं। आने वाले वीडियोस में हम लोग उन सभी स्टॉक्स को कवर करने की कोशिश करेंगे। और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आता है, एनालिसिस अच्छा लगता है, आप लोग फर्दर कनेक्ट होना चाहते हैं तो आप हमारे ट्विटर हैंडल पे भी कनेक्ट हो सकते हैं। साथ ही साथ जो है आप टेलीग्राम ग्रुप पे भी कनेक्ट हो सकते हैं। टेलीग्राम और ट्विटर का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहाँ पे कि आपको लेटेस्ट कई सारा अपडेट्स भी मिलता रहेगा। और इनकेस अगर आप खुद से ट्रेड नहीं कर पा रहे हैं तो फिर आप हमारे प्रीमियम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे कि आपको एग्जैक्टली गाइड किया जाएगा कौन से स्टॉक को बाय करना है, कौन से लेवल पे बाय करना है, क्या स्टॉप लॉस और टारगेट होने वाला है। सारा डिटेल जो है टेलीग्राम ग्रुप पे अवेलेबल है और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। चलिए बात करते हैं HINDALCO INDUSTRIES SHARE के ऊपर। स्टॉक में आज साढ़े तीन परसेंट का एक अच्छा उछाल देखने को मिला। मार्केट भी पॉजिटिव क्लोज हुआ। मेटल सेक्टर में भी एक अच्छा उछाल देखने को मिला। अगर बात करेंगे टाटा स्टील तकरीबन पौने चार परसेंट ऊपर, जे एस डब्ल्यू स्टील साढ़े चार परसेंट ऊपर, वेदांता सवा दो परसेंट ऊपर, एन एम डी सी में एक अच्छा तेजी देखने को मिला, नेशनल एल्युमिनियम में एक अच्छा तेजी देखने को मिला, steel authority of India, Hindalco यानी कि इंटायर मेटल सेक्टर में एक अच्छा तेजी देखने को मिला। चलिए आ जाते हैं चार्ट्स के ऊपर। डेली चार्ट के ऊपर हम लोग आ चुके हैं। स्टॉक में क्या हो रहा है, सबसे पहले अगर यहाँ पे देखेंगे तो स्टॉक में गिरावट स्टार्ट हुआ। जैसे ही मार्केट में करेक्शन स्टार्ट हुआ, इस स्टॉक में भी जो है आपको करेक्शन दिखना स्टार्ट हुआ। वन साइडेड लगातार जो है फॉल हुआ। उसके बाद स्टॉक यहाँ पे आपको अपसाइड मोमेंटम किया। अगेन डाउन साइड में स्टॉक में गिरावट होना स्टार्ट हुआ। प्रीवियस स्विंग लो को ब्रेकडाउन भी दिया बट सस्टेन नहीं किया। और अब अगर यहाँ पे देखेंगे तो अपने स्विंग हाई के पास ट्रेड कर रहा है। आज स्विंग हाई के बिल्कुल टॉप के पास जो है स्टॉक क्लोज हुआ है। छह सौ अट्ठानवे पॉइंट आठ का हाई था यहाँ पे और कैंडल जो क्लोज हुआ है छह सौ अट्ठानवे के लेवल पे हुआ है, यानी कि ऑलमोस्ट जो है ब्रेकआउट लेवल पे ही स्टॉक क्लोज हुआ है और जस्ट बिलो सेवन हंड्रेड। अब एक और इम्पॉर्टेंट बात हो जाता है, जो ये जो रिवर्सल पैटर्न बना है, अगर ये किसी सपोर्ट पे बनता है तो बहुत अच्छा होता है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे एक ट्रेंड लाइन को अगर आप ड्रॉ करते हैं तो क्लियरली आपको दिखेगा जो स्टॉक जो है इस ट्रेंड लाइन के सपोर्ट पे एक डबल बॉटम पैटर्न का फॉर्मेशन किया। ट्रेंड लाइन का सपोर्ट, सपोर्ट पे डबल बॉटम पैटर्न और इसका जो है ब्रेकआउट लेवल पे क्लोज दिया है। सेवन हंड्रेड के ऊपर अगर निकलता है कल के सेशन में तो फिर इस स्टॉक में एक अच्छा तेजी ऊपर की साइड में देखने को मिल सकता है। स्टॉक ऊपर की साइड में seven fifty, seven sixty, seven seventy या फिर फ्रेश ऑल टाइम हाई की तरफ भी जा सकता है। डाउन साइड में अगर हम लोग रिस्क की बात करेंगे, जब तक स्टॉक इस ट्रेंड लाइन के नीचे क्लोज नहीं होता है तब तक जो है आपको इस स्टॉक में बने रहना है। अगर ट्रेंड लाइन के नीचे क्लोज दे देता है डेली बेसिस पे तो डेफिनेटली जो है हम लोगों का एनालिसिस रॉन्ग हो जाएगा और स्टॉक फर्दर नीचे करेक्ट हो सकता है। तो I hope आप लोगों को सभी पॉइंट्स जो है बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।